तो देखो भाई, जितने भी बच्चे क्लास टेंथ से class 11th में मूव कर रहे हैं, मतलब वो सारे बच्चे जो अपने IIT JEE mains and advanced या फिर NEET का एग्जाम 2025 में देना चाहते हैं ना, उन सभी बच्चों के मन में एक डाउट है कि सर class 11th की फिजिक्स स्टार्ट करने से पहले हमको कौन-कौन सी चीजें पहले से आनी चाहिए और उसमें कौन-कौन से चैप्टर्स हैं। तो यहां पर मैं तुम्हें कंप्लीटली class 11th की फिजिक्स का ओवरव्यू देने वाला हूं, है ना, ठीक है। और इसमें इसको स्टार्ट करने से पहले हमें क्या-क्या आना चाहिए, कौन सी चीजें अगर हम पढ़ लेंगे तो बहुत अच्छे तरीके से हमारे न्यूमेरिकल्स क्वेश्चन और कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन सॉल्व हो पाएंगे, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना। सिर्फ रट्टाबाजी नहीं करनी हम क्योंकि स्कूल के एग्जाम जाके लिख दिया ना, हमें कॉम्पिटिटिव एग्जाम के क्वेश्चन करने हैं, जेई और NEET के करने हैं, तो उसके लिए हमें क्या-क्या चीजें पहले से आनी चाहिए। और <coughs> फिर अगली चीज क्या होती है, कई बार हमारे कुछ चैप्टर मिस हो जाते हैं तो बाद में जाके बच्चों को दिक्कत होती है, सर इस चैप्टर को पढ़ने के लिए पहले से क्या क्या आना चाहिए, सर इस चैप्टर को पढ़ने के लिए पहले से क्या क्या आना चाहिए। तो इंडीड इन द एंड तुम इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो और मैं तुम्हें यह भी बता दूंगा कि हर एक चैप्टर के पहले क्या क्या प्रीरिक्विजिट है ना। तो इसमें तुम्हें कंप्लीट class 11 की फिजिक्स का ओवरव्यू मिल जाएगा और इसी तरह से मैं Class 12 की फिजिक्स का भी ओवरव्यू डालूंगा, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो देखो, सबसे पहले तो <coughs> फिजिक्स स्टार्ट करने से पहले मस्ट है ना, class 11 की फिजिक्स स्टार्ट करने से पहले तुम्हें क्लास टेंथ तक की मैथ्स आनी चाहिए, up to class tenth maths. ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को आती है। फिर भी मैंने कई स्टूडेंट देखे हैं जिनको नहीं आती, जिनको उसी में दिक्कत हो रही होती है। तो मैं तुम्हें एक चीज बता देता हूं, अगर तुम्हारी दिक्कत यहां पर है, अगर यहां पर तुम्हारी कृपा रख रही है तो यहां पे तुम कितनी भी पढ़ाई कर लो, दिन के तुम 24 के 25 घंटे पढ़ लो, तुम्हारा कुछ नहीं होने वाला। तो अगर क्लास टेंथ तक की मैथ्स में भाई कोई दिक्कत है, बेसिक मैथ्स बिल्कुल क्लास टेंथ तक की मैथ्स में, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर यार हमें ये, ये तो मैथ्स तो आती है, पर सर वो फिजिक्स केमिस्ट्री साइंस वाइंस नहीं आती क्लास टेंथ तक की, उसको ज्यादा पढ़ाई नहीं करी। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाई। जब भी हम class 11 में फिजिक्स स्टार्ट करते हैं तो बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट करते हैं। मैं हर साल अपने हर बैच में, चाहे NEET का हो चाहे जेई का हो, यही मान के पढ़ाता हूं। इंडीड तुम किसी भी अच्छी कोचिंग में जाओगे यही मान के पढ़ाया जाता है कि तुमको जीरो फिजिक्स आती है। फिजिक्स को बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट करा जाता है। अगर तुमने न्यूटन का नाम भी नहीं सुना तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तुम्हें नहीं पता भाई V equal to I R, current वगैरह क्या होता है, कोई दिक्कत नहीं है। फिजिक्स हम बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट करते हैं, बस तुम्हें क्लास टेंथ तक की मैथ्स आनी चाहिए। उसके बाद सबसे पहले हम क्या पढ़ते हैं, ये जो एनसीईआरटी में दिया है वो नहीं पढ़ते ना, क्योंकि एनसीईआरटी में तो भाई मतलब इसके थ्रू तुम फिजिक्स के न्यूमेरिकल नहीं कर पाओगे ना। तो सबसे पहले हमको जो पढ़ना होता है, है ना, इसके बाद जो हम जब भी तुम आओगे किसी भी कोचिंग में जाओगे तो जो शुरुआत होती है वो तुम्हारी बेसिक मैथमेटिक्स से शुरुआत होती है। ये पूरी फिजिक्स की सबसे इंपॉर्टेंट चीज है ना, बेसिक मैथ्स फॉर फिजिक्स, क्योंकि इसके बिना ना तो तुम फिजिक्स के कॉन्सेप्ट समझ पाओगे, ना डेरिवेशन समझ पाओगे और ना ही न्यूमेरिकल्स कर पाओगे, है ना। और साथ में vectors, basic maths and vectors. तो ये तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है पूरी फिजिक्स के लिए। इसके बाद अगली स्टेप तुम्हारी ये है ना, है ना। तो वो भी जब भी जब भी तुम क्लासेस में आओगे सबसे पहले तुम्हें यही कराया जाएगा, ये तुम्हें ध्यान रखना है। उसके बाद कुछ भी, तो मैं पहले ही बता देता हूं यहाँ पे जितने भी चैप्टर है ये तो सभी के लिए आना चाहिए। अब इसके अलावा क्या क्या आना चाहिए वो चीजें मैं तुम्हें बताऊंगा, पर ये सभी को आना चाहिए ना। तो देखो फिजिकल वर्ल्ड तो ऐसे इंटरेस्टिंग चैप्टर है, मजे के लिए तुम पढ़ सकते हो, इसके लिए कोई ऐसे न्यूमेरिकल नहीं होते या प्रीरिक्विजाइट नहीं होते इसके लिए, है ना। यूनिट्स एंड डायमेंशन भी बहुत आसान सा चैप्टर है, कोई प्रीरिक्विजाइट नहीं है इसके लिए ना, ठीक है। देखो अगर तुम ऑर्डर में जा रहे हो तो वैसे भी तुम्हें कोई प्रीरिक्विजाइट नहीं है, हर एक चीज तुम्हें लाइन से समझ में आएगी। तो फर्स्ट प्रायोरिटी हर स्टूडेंट की ये होनी चाहिए कि अपन पूरी की पूरी पढ़ाई ऑर्डर में करें। अगर तुम ऑर्डर में पढ़ोगे तो तुम्हें हर एक चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आएगा, है ना, ठीक है। गलती क्या करते हैं बच्चे, बीच में मक्कारी मार जाते हैं, कुछ चैप्टर बीच के छोड़ देते हैं, फिर अगले चैप्टर पर जाते हैं तो समझ में नहीं आता है ना। पर ठीक है, बहुत से बच्चे इसको बाद में भी देख रहे होंगे ना, ऐसे भी बच्चे होंगे जो इसको बाद में देख रहे होंगे, फ्यूचर में देख रहे होंगे, जिन्होंने जिनके कुछ चैप्टर किसी कारण बस बैकलॉग हो गए होंगे, जो भी रीजन हो सकते हैं, बीमार पड़ गया, कुछ और इशू आ गया, अब वो अगले चैप्टर पे हैं, तो उससे पहले उनको क्या क्या आना चाहिए, मैं हर तुम्हें हर चैप्टर का प्री रिक्विजिट बता, बताने वाला हूं यहाँ पे, ठीक है। तो फिर मोशन इन ए स्ट्रेट लाइन के लिए भी कोई दिक्कत नहीं, मोशन इन ए प्लेन, इन दोनों का अपन काइनेमेटिक्स बोलते हैं ना, एक ही चैप्टर मानते हैं इन दोनों का अपन। ऑर्डर में पढ़ रहे हो <coughs> तो लॉज ऑफ मोशन के लिए भी कोई रिक्विजिट नहीं, ये सब इंडिपेंडेंट है, जितने भी चैप्टर्स में मैं टिक मार रहा हूं वो सब इंडिपेंडेंट है। मतलब तुम्हें अगर काइनेमेटिक्स भी नहीं आती तो भी तुम लॉज ऑफ मोशन पढ़ सकते हो। टिक का मतलब है इंडिपेंडेंट है, इनके लिए कोई प्रीरिक्विजिट नहीं है, ये हर एक चीज का प्रीरिक्विजिट है। हम मान के चल रहे हैं ये तुम्हें आता है, उसके बाद ही हम शुरुआत कर रहे हैं, ठीक है। अगर तुम्हें लॉज ऑफ मोशन, तुम्हें काइनेमेटिक्स नहीं आता, ये दोनों चैप्टर है ना, motion in straight line and motion in a plane, तब भी तुम लॉज ऑफ मोशन पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगर किसी का छूट गया है कोई दिक्कत नहीं है, तुम न्यूटन लॉज ऑफ मोशन में कंटिन्यू कर सकते हो। हाँ, कुछ क्वेश्चन होंगे जो न्यूटन लॉज ऑफ मोशन और काइनेमेटिक्स से मिक्स होंगे, वो तुमसे सॉल्व नहीं होंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है। जब तुम <coughs> लॉज ऑफ जब तुम काइनेमेटिक्स पढ़ लोगे तो वो मिक्स्ड क्वेश्चन भी कर पाओगे। पर एनएलएम समझने में, न्यूटन लॉज ऑफ मोशन समझने में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वर्क पावर एनर्जी, अब इसको पढ़ने के लिए आपको पुराना वाला चैप्टर आना चाहिए, क्योंकि ये तो देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर मैं लगा देता हूं, क्योंकि इसकी जरूरत तो आपको पूरी इलेवेंथ और ट्वेल्थ की फिजिक्स में लगभग हर जगह पड़ेगी, क्योंकि फोर्स का कॉन्सेप्ट, फ्री बॉडी डायग्राम बनाना है ना, ये बेसिक डील करना तो सभी को आना चाहिए, ये फिजिक्स की सबसे बेसिक चीज है, है ना। तो वर्क पावर एनर्जी पढ़ने के लिए आपको यह वाला चैप्टर तो आना ही चाहिए, न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन है ना, इसको मैं एनएलएम बोलूंगा, है ना, न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन ये आना चाहिए, ये प्रीरिक्विजिट है वर्क पावर एनर्जी का, ठीक है। अब उसके बाद देखो वर्क पावर एनर्जी अगला सबसे बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर बोलूंगा मैं फिजिक्स का, क्योंकि इसके बिना तुम आगे कुछ नहीं समझ सकते। अब ये मान के चलना आगे हम कोई भी चैप्टर की बात करेंगे आपको ये दोनों तो आनी चाहिए। इनकेस अगर किसी के बैकलॉग है तो मैं कहूंगा भाई अगर तुमने ये कंप्लीट कर लिया है तो सबसे पहले ये दोनों कंप्लीट करो। मैं हमेशा हर बच्चे को बोलता हूं अगर तुमने ये कंप्लीट कर लिया है तो सबसे पहले ये दोनों कंप्लीट करो, उसके बाद लॉज ऑफ मोशन खत्म करो, वर्क पावर एनर्जी खत्म करो। ये लगभग फिजिक्स के हर चैप्टर में फोर्स और एनर्जी हर जगह यूज होती है, क्योंकि पूरी फिजिक्स हम समझते ही इसके टर्म में है, है ना। इसके बाद देखो system of particle and rotation, ये उन्होंने एक में डाल रखा है एनसीईआरटी ने, पर असलियत में दो बहुत बड़े बड़े चैप्टर है। अगर एससी वर्मा उठाओगे इसको हम बोलते हैं centre of mass, momentum and collision, बहुत बड़ा चैप्टर है। फिर रोटेशन बहुत बड़ा और पूरी फिजिक्स का सबसे डिफिकल्ट और सबसे मजेदार चैप्टर है ना, ठीक है। तो इसके लिए तो भाई ऊपर का सारा है ना, है ना, अब अब है ना, अब अब जितना भी अपन ने ऊपर लिखा हुआ है, है ना, इधर लिख देता हूँ भाई अबव टॉपिक्स है ना। तो ये पढ़ने के लिए तुम्हें ऊपर का पुराना आना चाहिए ना, जितना भी अपना ऊपर है वो सारा का सारा तुम्हें आना चाहिए ना, है ना, इतना बोल देते ना। <coughs> अब अब सारे यूनिट्स एंड डायमेंशन नहीं आता तो चल जाता है ना। किसी भी बच्चे का अगर बैकलॉग हो जाता है ना तो यूनिट्स एंड डायमेंशन के लिए परेशान मत होना, इसको तुम पूरी फिजिक्स के एंड में भी पढ़ लोगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इससे इतनी परेशानी नहीं आती ना, है ना। ये वाले चैप्टर सबसे पहले आपको आने चाहिए ना, अगर आपका कभी बैकलॉग हो गया और कम समय है तो सबसे पहले इन दोनों को तैयार करो, है ना। उसके बाद तुम इसका मोमेंटम वाला पार्ट कर सकते हो, इतना पूरा पार्ट तैयार करने की जरूरत नहीं है। अगर कभी कम समय है तो इसमें सेंटर ऑफ मास और मोमेंटम वाला पार्ट होता है, उसको कर लेना, centre of mass and momentum, है ना, ठीक है। ग्रेविटेशन के लिए भी पूरे के ऊपर के सारे टॉपिक आने चाहिए ना, अब टॉपिक्स, मतलब एक तरह से पूरी मैकेनिक्स हो गई ना, इस पूरे पार्ट को अपन मैकेनिक्स बोलते हैं ना। यहां से लेके यहां तक अपना जो चल रहा है ना, ये रोटेशन तक है ना, तो ये अपनी एक तरह से मैकेनिक्स कहला जाती है ना। वैसे ग्रेविटेशन भी मैकेनिक्स का पार्ट है, पर ये समझो ऊपर की सारी की सारी मैकेनिक्स आपको आनी चाहिए ग्रेविटेशन समझना है तो, अच्छे से समझना है ना। बाकी बहुत से टीचर ऐसे भी पढ़ा देते हैं, अगर रटना है और सिर्फ फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन करने हैं तो वो एक अलग बात है, पर एक्चुअल में चैप्टर को समझना है और चाहते हो कि तुम्हारे अच्छे लेवल के क्वेश्चन सॉल्व हो पाए तो आपको पूरी मैकेनिक्स आनी चाहिए ऊपर की, तभी आप ग्रेविटेशन अच्छे से समझ पाओगे, वरना नहीं है ना। अगली चीज मैं बता देता हूँ, gravitation it is highly recommended कि क्लास 11 का टॉपिक है पर ट्वेल्थ में पढ़ो, इलेक्ट्रोस्टैटिक के बाद पढ़ो। मैंने तो जितने भी साल पढ़ाया ऐसे ही पढ़ाया है, मुझे मैं जब पढ़ता था तब भी ऐसे ही पढ़ाया गया है, क्योंकि ग्रेविटेशन का जब आप इलेक्ट्रोस्टैटिक पढ़ लेते हो ट्वेल्थ का टॉपिक, तो वो ग्रेविटेशन लगभग स्टार्टिंग का फोर्टी परसेंट पोर्शन उसी से रिलेटेड है ना, तो चीज़ें बहुत आसान हो जाती हैं ना। मतलब दिस इज रिकमेंडेशन, बाकी इलेवंथ में भी पढ़ सकते हो, पर इलेक्ट्रोस्टैटिक के बाद बहुत आसान हो जाता है ये वाला पार्ट, है ना, ठीक है। तो आ जाओ <clears throat> है ना, तो इसके मैं प्री रिक्विजिट में मैं इलेक्ट्रोस्टैटिक भी लिख ही देता हूँ ना, क्योंकि प्रैक्टिकली तो भाई इलेक्ट्रोस्टैटिक के बाद ही पढ़ते हैं अपन इसको, है ना। प्रैक्टिकली तो ये है, प्रैक्टिकल तरीका यही है, इलेक्ट्रोस्टैटिक के बाद इसको खत्म करा जाता है ग्रेविटेशन को। कोचिंग्स में तो यही होता है, है ना, स्कूल वाले तो दो दो क्लास में कुछ भी करा देते हैं। मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड, इस चैप्टर को हम इलास्टिसिटी भी कहते हैं ना, इस चैप्टर का नाम है इलास्टिसिटी भी, है ना। तो ये मोस्टली इंडिपेंडेंट चैप्टर है, मैं बोल सकता हूँ अगर आपको, है ना, मतलब मोस्टली इंडिपेंडेंट है, आप पढ़ोगे समझ में आ जाएगा। न्यूटन लॉज ऑफ मोशन और वर्क पावर एनर्जी, है ना, ये तो आनी चाहिए ना। ये मैंने अगेन कहा कि ये लगभग हर चीज के लिए रिक्वायर्ड है। न्यूटन लॉज ऑफ मोशन मतलब ये laws of motion and work energy power है ना, वर्क पावर एनर्जी ये आने चाहिए, है ना। फोर्स एनर्जी के कॉन्सेप्ट आते हैं, आप ये कर लोगे ना। फ्लूइड भी भाई मोस्टली इंडिपेंडेंट है, बस यही आपको एनएलएम और वर्क पावर एनर्जी आना चाहिए, है ना। तो देखो अब इसके आगे जो टॉपिक्स है ना वो इंडिपेंडेंट है, है ना, ठीक है। अब देखो ये तुम्हारी पूरी थर्मल फिजिक्स है, यहां से लेके यहां तक, इसको अपन थर्मल फिजिक्स बोलते हैं ना, ये कॉम्बिनेशन में कहलाती है थर्मल फिजिक्स। तो ये भी इंडिपेंडेंट है ना तुम्हारी, इसके लिए तो मतलब जैसे एनएलएम और वर्क पावर एनर्जी में नहीं आता ना तो भी चल जाएगा ना। मोस्टली ये इंडिपेंडेंट है, इसको तुम स्टार्टिंग में भी कई बार पढ़ा देते हैं ना, ये इंडिपेंडेंट है, है ना। अगर आते हैं ये दोनों टॉपिक आपको तो अच्छी बात है, है ना, एनएलएम और ये वर्क पावर एनर्जी, मतलब ये मोस्टली इंडिपेंडेंट, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है ना, ठीक है। तो ये हो गया ना तुम्हारी थर्मल फिजिक्स हो गई। ये बहुत सारी फिजिकल केमिस्ट्री से भी कॉमन होती है और बहुत स्कोरिंग टॉपिक है, ये ध्यान रखना है ना। ये आसान है और बहुत स्कोरिंग है, हर साल बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, जेई में भी आते हैं, NEET में भी आते हैं, और आसान है, कम समय में तैयार हो जाती है, तो ये इंपॉर्टेंट पोर्शन है और इंडिपेंडेंट है। अगर तुम्हारे पुराने चैप्टर बैकलॉग भी हो गए तो भी तुम इसको पढ़ सकते हो, समझ में आ रही बात, है ना। तो अच्छा टॉपिक है ना।
अब देखो ऑसिलेशंस को हम एसएचएम भी बोलते हैं ना, इसका एक नाम है एसएचएम भी बोलते हैं, सिंपल हार्मोनिक मोशन है ना, एक ही चैप्टर है। अब देखो ऑसिलेशन समझने के लिए अगेन तुम्हें मैकेनिक्स आनी चाहिए ऊपर वाली, ये जितनी भी मैकेनिक्स है, है ना, इंडीड मैं बोलूंगा at least up to centre of mass वाले चैप्टर तक आनी चाहिए। ये एनसीईआरटी में एक चैप्टर करके दिया गया है, पर मैंने कहा ये दो चैप्टर हैं बड़े बड़े, है ना। सिस्टम ऑफ पार्टिकल मतलब centre of mass, momentum and collision, है ना, और फिर रोटेशन। तो मैं कहूंगा up to centre of mass तुम्हें आनी चाहिए ना मैकेनिक्स। तो मैं इसके लिए क्या आना चाहिए, मैकेनिक्स। रोटेशन नहीं आता चलो चल जाएगा, है ना। ऑल्दो जेई वाले बच्चों के लिए, jee advanced के लिए एसएचएम प्लस रोटेशन मिक्स होकर बहुत अच्छे क्वेश्चन बनते हैं ना, ठीक है। तो अगर पूरी मैकेनिक्स आती है तो भाई एसएचएम बहुत अच्छे तरीके से हो जाता है ऑसिलेशन वाला चैप्टर है ना। तो मान लो पर किसी कारण रोटेशन छूट गया, डिफिकल्ट है, मान लो उतने अच्छे से नहीं आता, तो भी कोई दिक्कत नहीं, हो जाएगा ना। पर ये टॉपिक्स तो आने चाहिए ना, kinematics, NLM, work power energy, है ना, इतना तो आपको आना चाहिए, ठीक है। चलो ऑसिलेशन। अब देखो एसएचएम बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है ना, तो ये बात है कि एसएचएम समझने के लिए पहले ये आना चाहिए मैकेनिक्स, फिर आपको एसएचएम समझ में आता है। अब एसएचएम जाके ये वेव्स एंड साउंड दो चैप्टर होते हैं ना, यहाँ पे एक ही लिखा है पर इसमें एक्चुअल में ये दो चैप्टर हैं, waves and sound, waves and sound, है ना। एससी वर्मा में तुम्हें ये दो अलग अलग चैप्टर मिलेंगे। इसको समझने के लिए इसका प्रीरिक्विजिट एसएचएम है, क्योंकि एसएचएम में आप साइनोसॉइडल फंक्शन समझना सीखते हो। जब आपको एसएचएम अच्छे से समझ में आएगा उसके बाद ही पढ़ना। मेरा हाई बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन है, वेव्स एंड साउंड कभी भी बिना एसएचएम समझे नहीं करना। रट रहे होगे, कई लोग पढ़ा देते हैं, कई लोग बोलते हैं हम कहीं से कुछ भी पढ़ा देते हैं, उनको सिर्फ फॉर्मूले रटाने होते हैं, फिजिक्स के दुश्मन होते हैं यार वो लोग, है ना, उनके लिए फिजिक्स बस एक फॉर्मूला मात्र बन जाती है। अगर एक्चुअल में तुम्हें समझना है ये चैप्टर की क्या हो रहा है तो भाई एसएचएम आना चाहिए, इसके बिना तुम कभी भी ये नहीं पढ़ोगे, ध्यान रखना। और ये आगे जाके ट्वेल्थ के टॉपिक्स के प्रीरिक्विजिट बनते हैं, जैसे अल्टरनेटिंग करंट समझना है तो एसएचएम आना चाहिए, है ना, वेव ऑप्टिक्स समझना है तो वेव्स एंड साउंड आना चाहिए, ईएम वेव समझना है तो ये आना चाहिए। तो ट्वेल्थ के टॉपिक के भी प्रीरिक्विजिट बनते हैं, है ना, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक चीज देखो, कभी किसी कुछ लोगों के ये वाले बैकलॉग हो जाते हैं, gravitation, elasticity, fluid, thermal physics, तो घबराना नहीं है। घबराना इसलिए नहीं है, पहले तो ये ये टॉपिक तुम बाद में भी कर सकते हो। अगर ये तुम्हारे मान लो तुम ट्वेल्थ में जा रहे हो और तुम्हारे ये टॉपिक बैकलॉग हो गए, तो घबराने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये आगे जाके इतने ज्यादा काम नहीं आते हैं ना, मतलब बाकी चैप्टर इन पर इतने डिपेंडेंट नहीं है। ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है पर इनके कारण तुम्हारे आगे के चैप्टर नहीं रुकेंगे। ये पोर्शन ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है मैकेनिक्स वाला, क्योंकि जब आप ट्वेल्थ में भी जाते हो ना, ये लगभग हर जगह यूज होते हैं ये वाले ये वाले chapters, kinematics, Newton laws of motion, work power energy, centre mass, momentum, लगभग हर जगह यूज होते हैं। तो ये अगर स्टार्टिंग में जिन लोगों ने ये स्ट्रांगली तैयार कर लेते हैं ना, अगर तुमने यहां तक स्ट्रांगली तैयार कर लिया ना, फिर तुम्हें फिजिक्स में दिक्कत आती नहीं है, बस तुम्हें पढ़ना होता है, तुम्हारी फिजिक्स स्मूथली हो जाती है ना। तो इस पोर्शन को बहुत स्ट्रांग रखें, अगर ये स्ट्रांग हो जाता है तो आगे की फिजिक्स बहुत अच्छे समझ में आती है, चाहे इलेवंथ की हो चाहे ट्वेल्थ की हो ना। आई थिंक मैंने तुम्हें सारी की सारी चीजें बता दी है ना, ठीक है। तो इनका ध्यान रखना, इसका स्क्रीनशॉट ले लो ना, गंदी सी राइटिंग में लिखा है पर जो बच्चे सुन रहे हैं उनको समझ में आ गया होगा, है ना, ठीक है। अगेन ध्यान रखना, कई बच्चे इसके बिना फिजिक्स स्टार्ट कर देते हैं ना, स्पेशली घटिया कोचिंग से स्कूल वगैरह में करवा देते हैं। नेवर डू दैट.
जब तक ये बहुत, कम से कम इसको दो हफ्ते देना है, और दो हफ्ते इस पर बहुत क्वेश्चन करने हैं, जब तक बेसिक मैथ्स और वेक्टर अच्छे से तैयार ना हो जाए फिजिक्स की शुरुआत भी नहीं करनी, करनी नहीं है, इसके बिना करनी नहीं है, जल्दी नहीं करना है कुछ भी, सही ढंग से करना है ताकि पहली बार में क्रैक करें एग्जाम, ठीक है भाई। इसके अलावा देख लो भाई, है ना, जो बच्चे 2025 है ना <coughs> JEE या NEET 2025 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, तो देखो भाई मेरा <coughs> नया बैच आ रहा है है ना, unacademy पे है ना, JEE और NEET दोनों के एस्पायरेंट्स के लिए आ रहा है, है ना। देखो ये हमारे पिछले साल के रैंकर्स है ना, ठीक है। देखो है ना, <coughs> तो अगर तुम चाहते हो कि तुम फिजिक्स मुझसे पढ़ना चाहते हो, है ना, मेरे JEE में अलग बैचेस आएंगे, NEET में अलग आएंगे, अराउंड सिक्सटीन्थ मार्च से स्टार्ट होने वाले हैं ना बैचेस, है ना। तो इसमें है ना, तो <coughs> सिक्सटीन मार्च से एक्चुअली ट्वेल्थ के बच्चों के स्टार्ट हो रहे हैं, इलेवंथ के बच्चों के उसके बाद से स्टार्ट होंगे ना, ठीक है। बाकी मैं तुम्हें अपना नंबर भी दे देता हूँ, कॉन्टैक्ट नंबर दे देता हूँ, ताकि तुम एक्जैक्टली पूछ लो, है ना, कि कौन कौन से टीचर्स रहेंगे, कब से बैच स्टार्ट हो रहा है, क्या प्राइसेस है, क्योंकि ऑफर्स वगैरह भी unacademy पे बहुत सारे चलते रहते हैं ना। तो मुझे WhatsApp कर सकते हो, मेरा नंबर लिख लो seven zero four triple two double three six nine, है ना, ठीक है। बाकी ट्वेल्थ के बच्चों के सिक्सटीन मार्च से स्टार्ट हो रहे हैं, उनको पहले इलेवंथ का पूरा रिवीजन कराएंगे, है ना, फिर उनकी ट्वेल्थ करवाएंगे ताकि दिक्कत ना हो। बाकी टेंथ टू इलेवंथ के बच्चों के भी बहुत जल्दी स्टार्ट होंगे ना, जैसे ही तुम्हारे टेंथ के एग्जाम खत्म हो रहे हैं उसके बाद स्टार्ट कर देंगे, प्रोबेबली एंड ऑफ मार्च तक तुम्हारे बैचेस स्टार्ट कर देंगे ना। तो अर्ली स्टार्ट करने का फायदा ये होता है कि तुम्हारे जो टेंथ के भी कुछ गड़बड़ है तो वो भी कवर करा देंगे, है ना, बेसिक मैथ्स अच्छी करवा देंगे तुम्हारे। ये स्टार्टिंग के मैकेनिक्स वाले टॉपिक तुम्हारे बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे, इनमें तुम्हें बहुत समय मिल जाएगा जो आगे जाके बहुत एडवांटेज देगा ना। तो जो भी बच्चे मुझसे फिजिक्स पढ़ना चाहते हैं और kota के बाकी टॉप टीचर्स है ना, जो JEE और NEET के उनसे करना चाहते हैं, तो unacademy का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, unacademy प्लस और आइकॉनिक, है ना। ये मेरा रेफरल कोड है फिजिक्स लाइफ, है ना, इसको यूज करोगे तो मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा और तुम्हारी प्रिपरेशन मेरे पर्सनल गाइडेंस में होगी, ठीक है भैया ना। इसके अलावा मेरी unacademy पे बहुत सारी फ्री लाइव क्लासेस भी होती हैं, तो उसमें भी तुम आ सकते हो, है ना, उसमें तुम आके मुझसे ऑडियो कॉल पे बात कर सकते हो, तुम्हारी कोई भी क्वेरी है ना, ठीक है। मैं टेलीग्राम पे फॉलो कर लेना अगर तुम्हें लिंक्स वगैरह चाहिए, है ना, तो टेलीग्राम पे फॉलो कर लो। टेलीग्राम पे मैं मेरी जो भी लाइव क्लासेस होती है उनकी लिंक्स मिल जाती है ना। NEET के बच्चों का अलग है, JEE के बच्चों का अलग है, इसको फॉलो कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, है ना। चलो भाई, bye bye guys, see you. अच्छा लगा तो भाई शेयर कर देना, तुम्हें लगता है जिन भी दोस्तों की इसकी जरूरत हो सकती है।